हेलो बच्चों मेरे चैनल पर आपका स्वागत है आज हम लिखेंगे ईद पर दस लाइन आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लिजेगा नंबर वन ये मुस्लिमों का प्रसिद्ध तेवार है नंबर टू एद रमजान के महिने के बाद आती है जो हर साल अप्रेल या मै में शुरू होता है नंबर त्री रमजान में तीज दिनों तक रोजा इस्नामिक व्रत रखा जाता है नंबर फोर रोजे की समय सुरज निकलने के से लेकर सुरज डूबने तक रोजे की समय सुभा सुरज निकलने से लेकर सुरज डूबने तक समय का होता है नंबर फाइव डूबते सुरज के साथ रोजा खोला जाता है जिसे इफ्तार कहते है नंबर सिक्स बच्चों को इस दिन बड़ों से इद पर तौफ़ा मिलता है जिसे इदी कहा जाता है नंबर सेवन इद के दिन मुसल्मानों के घर में सेवनी बनती है नंबर एट इद की नमाज इदगाव में सैक्रे लोगों के साथ के साथ पड़ी जाती है नंबर नाइन इद मुसल्मानों का सबसे बड़ा त्योहार होता है नंबर टेन इद के दिन सभी नए कपड़े पेहनते हैं पेहनते हैं क्पार कुट्रे बड़ा भूपों के साथ क्पार प्रूब को इद क्पार इद अज़ाई इद पार एग्पार